अनमोल वचन Akhil Bhartiya Santmat Satsang के संस्थापक और गृहस्थ में Anand Yog के जनक परम संत महात्मा परम पूज्य श्री यशपाल जी महाराज अर्थात परम पूज्य भाई साहब जी द्वारा प्रतिपादित इन अनमोल वचनों का पालन करना अति आवश्यक है। ये वचन हमारी गृहस्थ आध्यात्मिक साधना के लिए मूलभूत सिद्धांत हैं, जो इस प्रकार हैं। हम दुनिया की हर चीज की कीमत आंकते हैं, अपने मानव जीवन की कीमत भी जानें व परमात्मा की प्राप्ति हेतु साधना करें। मनुष्य योनि एक उपहार है, इसीलिए परमात्मा को धन्यवाद देते हुए आधा घंटा प्रातःकाल, आधा घंटा सायंकाल पूजा अवश्य करें। सत्संग, सतनाम व सदगुरु को प्राथमिकता देते हुए इसी के आधार पर ध्यान योगाभ्यास अवश्य करें व गृहस्थ के कार्यों को परमात्मा का कार्य समझकर उसी की याद में संपन्न करें। हर समय यह ध्यान रहे कि गुरु कृपा द्वारा परमात्मा की पवित्र सत्ता का हमारी आत्मा में वास है, अतः मन में निरंतर अपने इष्ट देव का जाप करें। मान सम्मान की इच्छा ना करें व अपमान से दुखी ना हो। परमात्मा के अतिरिक्त किसी और का भय ना करें। दूसरों की बुराई न करें, न सुने, सत्य व मधुर बोलें, अश्लील शब्द मुंह से ना निकालें, सभी से नम्रतापूर्ण व सुंदर व्यवहार करें। धर्म पत्नी के अतिरिक्त अपने से बड़ी से माता जैसा, बराबर की से बहन जैसा व छोटी से पुत्री जैसा व्यवहार करें। सांसारिक जीवन यापन की आवश्यकताएं अंतहीन हैं, इसलिए अधिक से अधिक समय सत्संग में व धन परोपकार में खर्च करें। याद रखें, न स्त्री माया है, न धन दौलत, न ही परिवार। माया वह है जो हृदय को परमात्मा से दूर हटा दे। अतः निरंतर सत्संग और सद्गुरु की शरण में रहने का प्रयास करें। भोजन अपने इष्ट को अर्पण कर प्रसाद रूप में परमात्मा की याद में करें।
रात्रि में सोने से पहले अच्छे बुरे कार्यों का आत्मनिरीक्षण कर उसका समुचित पश्चाताप करते हुए ध्यान करें व प्रभु की गहरी याद में ही विश्राम करें। परमात्मा तू ही है, तेरी इच्छा पूर्ण हो।
जय सद्गुरुदेव जय पद शरणं श्रेयशरूप चरणौ शरणं। जय सद्गुरुदेव जय पद शरणं श्रेयशरूप चरणौ शरणं।
इस सेवक के Gurudev कहा करते थे कि ये रास्ता उन लोगों का है, अगर कुंद छुरी से तेरी कोई गर्दन भी काटे तो तेरा हाथ उसकी दुआ के लिए उठे, ऐसे लोगों का यह रास्ता है। संत अपना बुरा चाहने वालों का भी हमेशा भला करते हैं। उनकी ऐसी आदत हो जाती है कि जब भी अवसर मिलता है, अगर कोई उनकी बुराई करता है, उनका बुरा चाहता है, परमात्मा जब मौका देता है तब उसकी सेवा करते हैं और उसके जीवन को बदल देते हैं। उठत बैठत कबहू न छूटत ऐसी तारी लागी, उठत बैठत कबहू न छूटत ऐसी तारी लागी। निरंतर उस प्रभु का चिंतन बना हुआ है, हृदय में निरंतर उस प्रभु के चरणों से जुड़ कर रह गया है कि अलग किए अलग नहीं होता। उठत बैठत कबहू न छूटत ऐसी तारी लागी। ऐसी लौ लग जाती है, तारी का मतलब लौ लग जाना, कि अलग करने से भी अलग नहीं होती। यह दशा जब 24 घंटे निरंतर परमात्मा की याद बन जाती है, ऐसी दशा प्राप्त हो जाती है। अब परमात्मा अपने भक्त का हाथ पकड़ लेता है ये स्टेज है जब परमात्मा अपने भक्त का हाथ पकड़ लेता है। इससे पहले बड़ा मुश्किल है परमात्मा को हाथ पकड़ाना। अब परमात्मा ने आपका हाथ पकड़ा, अब तक आप परमात्मा का हाथ पकड़े हुए थे, उल्टा हो गया, उलटदार। अब परमात्मा अपने भक्त का हाथ पकड़ लेता है, योगक्षेम परमात्मा कराता है, अपने बस की बात नहीं। वे ऐसी परिस्थिति बनाता है कि उसके भक्त का निरंतर प्रभु चरणों में ध्यान लगा रहे। कहत कबीर ये उनमुन रैनी सो प्रगट कर गाई, कहत कबीर ये उनमुन रैनी सो प्रगट कर गाई, दुख सुख से कोई परे परम पद तई पद रहा समाई। ये संतों की गुप्त रहनी सहनी है, उनका जीवन ऐसे ही चलता है, इसी दुनिया में रहते हैं। साधारण मनुष्यों में ज्यादा कोई विशेष बात नजर नहीं आएगी, इसी संसार में रहते हैं, लेकिन इस तरह के काम करते हैं कि उनकी रहनी इस किस्म की रहती है। सुख दुख से कोई परे परम पद ही पद रहा समाई। सुख आया, भगवान के अर्पण हो गया, परमात्मा का कोटि कोटि धन्यवाद कि प्रभु आप मालिक हैं, जैसा चाहे वैसे रखे, आपका दिया है, आपको अर्पण है। सुख में ऐसी बात नहीं कि उसमें फूला ना समाया, परमात्मा की और कस के झुकता है, ईश्वर के चरणों को और कस के पकड़ता है और गहरा झुकता है। हे प्रभु तेरी बड़ी निराली शान है, जैसा चाहे वैसा रखे। और दुख आया तो परमात्मा के चरणों को और ज्यादा कस के पकड़ता है, सोचता है कोई ना कोई कमी जरूर रह गई, कोई दोष इसकी भक्ति में पैदा हो गया है, भगवान शायद चिता रहे हैं। ईश्वर के चरणों को और गहरा कस के पकड़ता है, और अधिक ध्यान और अधिक प्रार्थना। दुख में और भी सुंदर ध्यान बनता है, बहुत सुंदर बनता है। और बहुत से समय उस दुख में ऐसा अवस्थाएं बड़ी बड़ी मंजिलें पार करता है तो उसका दुख भी आनंद में बदल जाएगा, क्योंकि परमात्मा के चरणों को और कस के पकड़ता है। इसके बाद क्या अनुभव हुआ कि इस दुख ने क्या गुल खिलाया, क्या लाभ हुआ, क्या फायदा हुआ। ऐसे व्यक्ति का सुख और दुख एक सा हो जाता है, सुख में फूलता नहीं, और दुख में विचलित नहीं होता, ऐसी उसकी आत्मीय अवस्था हो जाती है। न दुख से विचलित, न सुख से विचलित, उसके जीवन का एक ध्येय बनकर रह गया है, वह ये है कि तू रहे और तेरी रजा रहे, तू रहे और तेरी रजा रहे, न मैं रहूँ न मेरी आरज़ू रहे। कोई इच्छा नहीं। ऐसे व्यक्ति की स्टेज है कि कोई उसकी इच्छा नहीं। ऐसे व्यक्तियों को केवल एक ही इच्छा है कि प्रभु के चरणों में केवल ध्यान बना रहे, कुछ नहीं चाहता। मुक्ति नहीं चाहिए, स्वर्ग नहीं चाहिए, नर्क नहीं चाहिए। एक ही चीज चाहता है कि हे प्रभु, आपके चरणों में इसका निरंतर ध्यान बना रहे और कुछ नहीं चाहिए। इच्छाओं से जेब खाली। ये विश्वास हो जाता है कि जब आखिरी मंजिल आएगी तो जरूर परमात्मा की याद बनी रहेगी। वेद भगवान ने कहा है कि जो व्यक्ति मुझे याद करते करते अपना शरीर फूल की तरह छोड़ता है, वह मुझे पाता है। जरूर ज्योति से ज्योति एकाकार होगी, ऐसा विश्वास हो जाता है, ऐसा उसका जीवन बन जाता है। चलते फिरते, खाते पीते, सोते जागते, संसार का हर व्यवहार करते, निरंतर परमात्मा में उसका ध्यान लगा रहता है। उसका हृदय बर्फ की तरह पिघल रहा है, 24 घंटे का ध्यान। इस तरह हम देखते हैं कि कोई भी किसी भी स्टेज का, किसी भी काम का अगर साधक व्रत करें तो गृहस्थ आश्रम में, संन्यास आश्रम में रहते हुए चाहे कितना जीवन व्यस्त क्यों ना हो, अपना जीवन ईश्वर में बना सकता है। दिन के 24 घंटे प्रभु चिंतन उसका चलता रहता है और दुनिया के काम जैसे आज अच्छे तरीका आसान लगता है, मगर बगैर किसी सहारे के मंजिल पर पहुंचना बहुत कठिन है। इस सहारे को सदगुरु कहा जाता है। उसके बाद दूसरा है निष्काम कर्म। दो चीज बहुत जरूरी है, 24 घंटे का ध्यान और निष्काम कर्म। निष्काम कर्म भी बहुत जरूरी है। उसके लिए जब तक निष्काम कर्म नहीं होता तब तक जन्म मरण से छुटकारा नहीं होता।
और सच्ची निष्काम कर्मता प्राप्त होती है। निष्काम कर्म पर बड़ी पुस्तकें हैं, लाइब्रेरी भरी की भरी पड़ी हैं, पर इस सेवक के सदगुरुदेव बड़ी प्यारी बात कहा करते थे। क्या कहते थे? वह कहा करते थे कि जिस काम करने से पहले, काम करते हुए और जिस काम को करने के बाद उसका हृदय पर संस्कार न बने, उसके निष्काम कर्म कहते हैं। निष्काम कर्म का अभ्यास आनंद योग में पहले सीढ़ी से शुरू करते हैं। जब हम रात को सोते हैं तो सोने से पहले आत्मनिरीक्षण करते हैं, तो जितने हमारे दिन के अच्छे काम हैं हमसे हुए, सभी भगवान के अर्पण कर देते कि हे प्रभु, तूने ऐसी परिस्थिति प्रस्तुत की कि काम इससे हो गया, तूने किया, इसमें क्या शक्ति है कि हर काम कर सकता। फिर अपनी कमियों को देखते हैं, धीरे धीरे एक एक करके छोड़ते चले जाते हैं। फिर प्रैक्टिस करते हैं कि सब कुछ ईश्वर करता है, हम कुछ नहीं करते, वही चलता है, वही खाता है, वही उठता है, वही बैठता है, वही करता है। इस तरह आई मैं समाप्त हो जाता है। धीरे धीरे ऐसा विश्वास हो जाता है कि वही करता है और मैं कुछ नहीं करता। दुनिया कुछ भी कहती रहे, जो सच्चा भक्त है वह सपने में भी ये ख्याल नहीं करता कि उससे कुछ होता है। जो करता है ईश्वर करता है। जितने ऊंचे संत हुए उनके लिए दुनिया ये कहती रही कि हमको ये लाभ हुआ, वो लाभ हुआ, वो असंभव संभव हो गया, लेकिन उन्हें सपने में भी यह विचार पैदा नहीं हुआ कि उनसे कुछ हुआ। वास्तव में ज्ञान देने वाला भी परमात्मा है और ज्ञान देने वाला ही परमात्मा है और ज्ञान लेने वाला ही परमात्मा है। गुरु तो एक माध्यम है, ज्ञान देता है परमात्मा, ज्ञान लेता है परमात्मा। इस सेवक के Gurudev कहा करते थे कि यह तुम्हारे पास आता है उसे अपना गुरु समझो, वह गुरु है, ऐसा समझो कि आपके Gurudev पधारे। कितना सुंदर भाव है। क्यों? सच्ची बात है। आप किसी काम में लगे हैं, कोई भाई पधारा पधारे, आपने काम बंद कर दिया, ईश्वर की चर्चा में लग गए, उसने उसने मुझे सच्चा ज्ञान करा दिया, मन ईश्वर में लगा दिया, वह मेरा गुरु है या मैं उसका। यदि उसे गुरु नहीं समझ सकते तो कम से कम गुरु भाई अवश्य समझो, नहीं तो पतित हो जाओगे। ये है आदर्श। सपने में भी ये ख्याल ना हो कि मुझसे कुछ हुआ, लेकिन ये बहुत कठिन है, मैं बहुत तंग करती है, लेकिन जब गुरु की कृपा होती है तो इससे छुटकारा मिलता है। काम, क्रोध, लोभ, मोह और अहंकार बाधाएँ हैं। अहंकार सबसे बड़ी चीज है, सबसे खतरनाक है। कितनी ऊंची बात कही है कि माया तजना सरल है और तेरी या काने मान बड़ाई ईर्ष्या तजे तो विरला एक। मान बड़ाई ईर्ष्या बहुत आसान है छोड़ना, तजना, लेकिन मान बड़ाई ईर्ष्या तजना बड़ा कठिन है। कबीर साहब ने बड़ी ऊंची बात कही है कि नाहक मूल गवाइयां जो आप बना करता, इससे तो संसारी भरा जो सदा रहे डरता। आप योगी हैं, जति हैं, सिद्ध पुरुष हैं, अगर आपसे दुनिया का कल्याण कर रहे हैं अपनी अपनी सिद्धि सिद्धि से, तो आप खुद करता है। कबीरदास जी कहते हैं, कर्ता बनकर थोड़े समय से मान के लिए आपने जब पूंजी कमाई, अर्जित की, इतनी तपस्या के बाद वह छोटी सी बात के लिए आपने गंवा दी, थोड़े से स्वार्थ के लिए असल पूंजी भी गंवा दी। इससे तो संसारी भरा है जो पांच मिनट सुबह पांच मिनट शाम, आधा घंटा सुबह या आधा घंटा सायकाल परमात्मा को याद कर लेता है और हर समय ईश्वर से डरता रहता है, उसकी तपस्या कहीं ऊंची है। हमारे हिंदुओं में तो भक्तमाल भरी पड़ी है, लाखों मिसालें हैं। भक्तमाल उठाकर पढ़िए, कितने भक्त हैं जिन्होंने निष्काम कर्मता में कितनी ऊंची प्रगाढ़ अवस्था प्राप्त की। मैं तो एक मुसलमान संत की बात कर रहा हूं जिनकी बड़ी ऊंची आस्था थी निष्काम कर्म में। जब कबीर साहब का नाम हो गया, मशहूर हो गए कि भाई बड़े ऊंचे संत हैं, तो लोग दर्शन को आने लगे। एक बार ढाई सौ से तीन सौ के लगभग बड़े ऊंचे पंडित ये सोच कर कि भाई कबीर साहब की बड़ी तारीफ सुनी है, चलो देख लें कि क्या खास बात है। चल पड़े कबीर साहब से मिलने के लिए। कबीर साहब ने देख लिया कि इतने लोग चले आ रहे हैं। कबीर साहब के मकान में दो कमरे थे, एक में वो रहते थे और दूसरे में भूसा रखा रहता था, गाय भी उसी में रहती थी। इतने लोगों को आते देखकर घबरा गए। इन विद्वानों का स्वागत कैसे होगा? पत्नी से बोले कि इसके बस की बात नहीं भगवान, तू इन्हें भुगत। और स्वयं जाकर भूसे की कोठरी में छिप गए। जब वे लोग आए तो क्या देखते हैं, एक बैलगाड़ी सामान से लदी हुई चली आ रही है, उसके पीछे कबीर साहब बैठे हैं। पत्नी भी देखकर आश्चर्यचकित कि किधर से निकल गए, दरवाजा भी एक है और मैं स्वयं उस पर बराबर खड़ी हूं। बैलगाड़ी आई, भोजन की तैयारियां हुई, सत्संग हुआ, बहुत अच्छा रहा, सभी काफी संतुष्ट हुए, बहुत संतुष्ट। राम नाम में पकवा भोजन बड़ा ही स्वादिष्ट रहा। जब विदा होने लगे तो लोगों ने बड़ी तारीफ की कि क्या कहने हैं कबीर साहब के, जैसा सुना था वैसा पाया। बड़ा ऊंचा तत्ववेदा, बड़ा निश्चित पुरुष, इस तरह बड़ी तारीफ करने लगे। और जो असली कबीर साहब थे वह तो भुस की कोठरी में बंद थे। सोचने लगे कि आज सारी कमाई नष्ट हो गई। झट से दरवाजा खोला, बाहर आए और ये बाहर आए वह गायब। हाथ जोड़कर सबके सामने रोने लगे और रो रो के कहने लगे कि ना कुछ किया न कर सका, ना कुछ किया शरीर, जो कुछ किया सो हरि किया, कहत कबीर कबीर। ये है ऐसी सच्ची निष्काम कर्मता, ऐसे सच्चे निष्काम प्रेमी भक्त परमात्मा के नाम को इस पृथ्वी पर प्रकट करते हैं। सच्चे प्रेम की धारा परमात्मा के नाम की जागृत होती है, बहती है। आज दुनिया में भगवान तो बहुत है, ऐसे भक्त परमात्मा के नाम को पृथ्वी पर फैलाते हैं। सच्चे निष्काम भक्त से कभी कुछ नहीं होता, जो कुछ करता है परमात्मा करता है, वह तो केवल लीला देखते हैं। ऐसा भक्त परमात्मा को कस के पकड़ता है। एक भक्त और हुए रहीम साहब, वह कृष्ण के भक्त थे, दान देते जाते, जो कपड़ा मांगता कपड़ा देते, भोजन मांगता भोजन देते, जितना देते उतने झुकते जाते। उनके समकालीन कवि ने पूछा कि रहीमन सीकी कहाँ ये देनी तुम ये देन, जो जो ध्यान तिहारो बढ़े त्यों त्यों नीचे नैन। आपने बड़ा सुंदर उत्तर दिया इसका, कहा कि देने वाला और है, देता है दिन रैन, लोग भ्रम मोह पे करे ताते नीचे नैन। लोग मुझ पर लांछन लगाते कि रहीम दे रहा है, ये है सच्चा निष्काम कर्म। इस सेवक के Gurudev कहा करते थे कि देखो जितने पाप कर्म हैं वो लोहे की जंजीर है।
जितने पाप कर्म हैं वो लोहे की जंजीर है, नरक भोगने के लिए जन्म लेना ही पड़ेगा। और जितने अच्छे कर्म हैं वे सोने की जंजीर हैं। अगर अहंकार है कि हमसे कुछ अच्छा काम हुआ तो स्वर्ग भोगने के लिए जन्म लेना पड़ेगा। जो निष्काम प्रेमी है, ना लोहे की जंजीर में बंध है, ना सोने की जंजीर में बंधा है, ना उससे अच्छा काम होता है, ना उससे बुरा काम होता है। वह तो परमात्मा के हाथ का केवल एक यंत्र है। करने कराने वाला तो परमात्मा है। साधना में हम अच्छे काम परमात्मा को अर्पण करते चले जाते हैं, वही करता है ऐसा मानते हैं। अब बुरे काम एक एक करके छोड़ते चले जाते हैं और फिर ऐसी स्टेज पर पहुंचते हैं कि संस्कार नष्ट हो जाते हैं, संस्कार आगे पैदा ही नहीं होते। जो संस्कार भोगने के लिए आए भोगते हैं, आगे पैदा ही नहीं होते। जो कुछ सच्ची निष्काम करता मैं साधक कुछ नहीं करता, सब परमात्मा करता है। ना वह सोने की जंजीर में बनता है और ना वह लोहे की जंजीर में बनता है। ऐसे व्यक्ति शास्त्र के विरुद्ध कोई काम नहीं करता। यश उस प्रभु का है, ज्ञान उस प्रभु का है, प्रकाश उसका है। सच्चा ज्ञान देने वाला ईश्वर है, ज्ञान लेने वाला ईश्वर है। ये सच्चे निष्काम कर्मता।
ध्यान योग के कार्यक्रम Anand Yog से निशुल्क जुड़ने के लिए संपर्क करें nine eight one zero two three nine six double seven.